मानिए उस्वाति मौदे मैं लोग परिक्षा रुसुतित साधन निवारन विदेग दोजाद चौबीस का मूल रूप से समर्थन करता हूँ क्योंकि पिछले कुछ वर्षों में जो निश्पक्ष परिक्षाएं होनी चाहिए थी वो एक बहुत बड़ा व्यफसाए बन गया है पेपर लीग ऑनलाइन एग्जामेनेशन के अंतरगत छेड़ चाड़ और यहां तक की जो ऑनलाइन एग्जामेनेशन होता है रिजल्ट आने के बाद कौन से पेपर आसान था उसमें नंबर बढ़ा दिये जाते हैं और जो कठिन था उसमें नंबर कम कर दिये जाते हैं उसको कहते हैं नॉर्मलाइजेशन इतना बड़ा ब्रष्टाचार का ये माध्यम बन गया है जिसका मैं उल्लेक करना चाहता हूँ माननी शिक्षा जो है Concurrent subject है लेकिन ये राजियों में जो परिक्षाएं हुई है जो recruitment हुआ है उसका सबसे बड़ा घोटाला मंद्रप्रदेश में व्यापम में हुआ और साथ में आज तक एक अजीब सी बात हुई कि जो जिन्होंने जिन्होंने पैसा देकर बच्चों की भरती कराई उनको तो जेल भेज दिया गया लेकिन जिन लोगों ने अवैधाने कर रूप से पैसा लेकर भरती की वे आज भी खुले घूम रहे हैं वे आज भी जेल के बाहर हैं मोल रूप से इसमें रश्टाचार के खिलाफ कारवाई होना चाहिए मोदी जी कहते थे ना खाऊंगा ना खाने दूंगा लेकिन खाने वालों को तो उन्होंने बड़े बड़े पत्वे पहुचा दिया लेकिन मैं आपसे अनरोध करना चाहता हूँ मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा सबसे पहली बात तो यह एक कॉनकरेंट सबजेक्ट है और कॉनकरेंट सबजेक्ट के अंतरगत यह किन सरकार को यदिकार है कि यह राजियों के भी एक्जामिनेशन जो होते हैं उनको इसमें लिया जाया जो की इसमें शेडियूल में दिया गया है मैं माननी मनतीज से अनरोध करूँगा कि चुकि यह कॉनकरेंट सबजेक्ट है इसलिए राजियों में भी कि यदि कोई इस प्रकार की मांग आती है तो उसमें इसको शामिल किया जाए दूसरी बात माननी यह है कि ओनलाइन एक्जामिनेशन के कारण इतने हमारे पास कम्प्यूटर्स औगरा नहीं है लाखों में जिसकी वज़े से एक दिन एक question paper का examination नहीं होता है इसलिए अलग अलग दिनों पर अलग अलग question के आधार पर परिक्षा होती है और उसमें ही normalization का यह process उन्हों ने शामिल कर दिया है इसलिए online परिक्षा एक बहुत बड़ा ब्रश्टाचार का कारण बन गया है एक माध्यम बन गया है बाद भी दूसरे प्रांतों में जाकर वो अपना ठेका ले लेते हैं और खुले आम विफसाय हो रहा है मैं माननी मंत्री से अन्रोथ करना चाहता हूं कि जितनी परिक्षाएं हो यह ऑनलाइन परिक्षाएं बंद करें आफ लाइन होना चाहिए औजेक्टिव पेपर्स हो एक हलाकि आज ही तो हम कोई बिल मिला और आज ही अमेंडमेंट के अंदर टेबल आफिस कह रहा है कि आपका स्विकार नहीं करें जबकि मैंने टाइम पर दे दिया था इसमें क्लॉज वन टू पेज नमबर वन टू मेरा ये अमेंडमेंट है इसका दाएरा केंदर वराजियों अधा केंद्शासित परदेशों के आयोग भरती स्तान को संस्तानों तक होगा ये मेरा अमेंडमेंट नमबर वन है दूसरा मेरा अमेंडमेंट है क्लास टेन में पेज सिक्स नाइन नमबर फॉर में इसमें वो कंपनी जो इसमें दोशी पाई जाती है उसको इन्हों ने कह दिया है कि चार वर्षों के लिए उसको आयोग कर दिये जाएगा जो कंपनी चार जो आरोपी हो चुकी है उसको चार वर्षों के लिए उसको पर्मनेंटली पर्मनेंटली उसको आजीवन पतिबंद कर देना चाहिए उसका तीसरा मेरा अमेंडमेंट है कि परिक्षा प्राध प्रादिकरन लेकिन उसमें आयोग भी होते हैं बोर्ड भी होते हैं इसलिए माननी मंतीज मेरा निविदन है कि इसमें परिक्षा प्रादिकरन शब्द के बाद आयोग और चैन वोर्ड के शब्द को भी जोड़ा जाना चाहिए मेरा आकरी अमेंडमेंट ये है कि क्लाउज 11.3 पेज 6 लाइन नमर वन धारा ग्यारा तीन जोड़ी जाए अनदर सब क्लाउज जिसमें उन लेक हो कि परिक्षा में घोटाला सिध होने पर परिक्षा को निरस ततकाल किया जाए और उसके साथ साथ दोश्यों को दंडित भी करें साथ में ततकाल उसकी परिक्षा की जाना चाहिए उधारन के लिए मद्ब्रदेश में 2018-19 की परिक्षा प्वलिक सर्विस कमिशन की हुई और वो विवादित हो गई क्योंकि परिक्षा पेपर आउट हो गया था पांच साल तक उसमें आज तक कोई निर्णे नहीं हो पाया है इसलिए मेरा अन्रोद यह है उसमें भी समय सीमा तैकी जाना तो या तो वो खुद इस प्रकार का कानून अपने राज में लाएं या इस कानून को लागू करने की लिए भी यहां का क्योंकि अथरिटी आपको दे सकते हैं आपको अथराइस किया जाए तक कि उसमें शामिल किया जाए बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि अथराइस